अब देखो बच्चों, आज जो मैं टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूँ, और ये टॉपिक है मेरा क्या, स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन। ओके, तो देखो बच्चों, जो मोल कॉन्सेप्ट यूनिट है ना, इस यूनिट का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि आप देखोगे चाहे वो नीट हो, चाहे आईआईटी जे डबल ई हो, इसमें जो है इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आते हैं और ये क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। तो इन क्वेश्चंस को एक शॉर्ट टाइम में इजी गोइंग कैसे सॉल्व करें, इसको मैं बताऊंगा अपने इस टॉपिक में। आप इसे अच्छी तरह से समझें, फिर मैं समझता हूं कि किसी भी क्वेश्चन को, स्टोइकियोमेट्री से रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, तो फिर स्टार्ट करते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो हम समझते हैं कि स्टोइकियोमेट्री होता क्या है, मतलब स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन क्या बताता है, क्या है ये। तो देखो बच्चों, स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन मींस किसी भी रिएक्शन में जो रिएक्टेंट्स हैं और जो प्रोडक्ट्स हैं, इनकी क्वांटिटीज में क्या रिलेशन है। मींस कितना रिएक्टेंट लिया जाए मोल में, ग्राम में, वॉल्यूम में, तो कितना प्रोडक्ट बनेगा, या इतने ग्राम रिएक्टेंट अगर एक रिएक्शन कर रहा है तो दूसरा रिएक्टेंट कितना ग्राम रिएक्शन करेगा। इन सबको अगर हमें समझना है तो यही कहलाती है क्या, स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन। मींस हम ये कह सकते हैं कि ये क्या है, quantitative, okay, quantitative relation of reactant, okay, and products in chemical reactions. कि एक केमिकल रिएक्शन में या केमिकल रिएक्शंस में जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स के बीच का क्वांटिटेटिव रिलेशन है वही कहलाता है स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन। ओके, अब आता है कि ये किस पर बेस्ड है, मतलब हमें केमिक जो स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन है इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं तो इनका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है। तो ध्यान रखें कि ये बेस्ड है, बेस्ड ऑन, ठीक है, आइसो इक्विवेलेंट लॉ। किस पर बेस्ड है ये? आइसो इक्विवेलेंट लॉ। ये होता क्या है बता दूं मैं। इसमें यह बोला गया है कि जो रिएक्शन होती है ना, उसमें जितने भी रिएक्टेंट्स होते हैं उनके बराबर इक्विवेलेंट रिएक्शन करते हैं, और जो प्रोडक्ट है उनके भी जो इक्विवेलेंट बनेंगे वो रिएक्शन करने वाले रिएक्टेंट के इक्विवेलेंट के बराबर होंगे। समझ गए ना कि रिएक्शन करने वाले जो इक्विवेलेंट्स हैं वो बराबर होंगे और जो प्रोडक्ट्स के इक्विवेलेंट बनेंगे वो उतने ही इक्विवेलेंट होंगे जितने की रिएक्टेंट के इक्विवेलेंट रिएक्शन करेंगे। समझ गए ना कि हम यहां लिख सकते हैं कि equivalent ये है कि equivalent of reactant reacts equals to equivalent, okay, equivalent of product formed. ये कॉन्सेप्ट लगेगा कि रिएक्शन में रिएक्टेंट के जो इक्विवेलेंट रिएक्शन कर रहे हैं वो और जो प्रोडक्ट के इक्विवेलेंट बन रहे हैं वो बराबर होंगे। इसी के बेस पर हमें स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन के क्वेश्चन करने हैं। अब देखो इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं ना बच्चों, टू टाइप्स के मिलेंगे आपको। एक तो ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसमें पूरी रिएक्शन में चाहे वो रिएक्टेंट हो चाहे प्रोडक्ट हो, किसी एक की अमाउंट आपको बता दी जाएगी कि इतना ग्राम रिएक्टेंट जो है इसमें रिएक्शन कर रहा है तो बताएँ प्रोडक्ट का कितना ग्राम बनेगा। एक तो ये है, और दूसरा है कि जब रिएक्शन में जो एक से ज्यादा रिएक्टेंट्स हों और फिर उनकी अमाउंट्स दे रखी हों तब कैसे सॉल्व करना है। इसके अलावा कोई तीसरा थर्ड टाइप नहीं बनता। तो देखो इसमें क्या होगा, पहला हमें है कि पहला जो first type of stoichiometry of reaction से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं उसमें पहला ध्यान रखना है आपको कि गिवन, ठीक है, ओनली वन कंपोनेंट, चाहे अब वो क्या हो आपके पास रिएक्टेंट हो और प्रोडक्ट, ठीक है, given only one component amount, कि आपको किसी एक कंपोनेंट की अमाउंट दे दी गई है, फिर बाकियों की कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो देखो आपको करना क्या है, सपोज हमारे पास एक इक्वेशन है N one A plus N two B gives N three C plus N four D. Okay, इस तरह का एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है। यहाँ समझ रहे हो ना आप, N one, N two, N three, N four, ये जो है ना, ये है इनके स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। ए और बी के stoichiometric coefficient N one, N two है। इसी तरह प्रोडक्ट साइड में चले जाएँ तो सी और डी के जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है वो एन थ्री, एन फोर है। स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट तो समझते हो ना, एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन में जो रिएक्टेंट प्रोडक्ट्स हैं उनके जो सिंबल या फॉर्मूले लिखे होंगे उनके आगे जो नंबर्स लिखे होते हैं, मोल्स जो लिखे हैं, वही उनके क्या है, स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। ओके, तो सबसे पहला काम क्या है, आपको इनके मोल्स लिखना है इन सब के नीचे, कि हम यहां कहें कि ये है मोल्स। सपोज हमारे पास एन ए का मोल ए है, ऐसे ही बी का मोल क्या है, एन बी। अब ऐसा होगा क्वेश्चन कि अभी मैं जो आपको बता रहा हूं कि इसमें किसी एक की अमाउंट दे दी आपको, मैंने कहा सिर्फ ए की अमाउंट दी गई है। अब इनमें से किसी की भी दी जा सकती है, जरूरी नहीं कि ए की, बी की दे दे या सी की दे दे या डी की। तो सबसे पहले आप इसके मोल लिख दो इसके नीचे। मोल तो आप जानते हो कि मोल इक्वल टू क्या होगा, मास ऑफ सब्सटेंस, जो भी सब्सटेंस है चाहे वो प्रोडक्ट हो चाहे रिएक्टेंट हो, उसका मास लिखें, अपॉन में क्या कर दोगे, मोलर मास, इससे मोल आ जाएगा। ओके, तो आपने इसके मोल लिख दिए। अब ये पता है आपको कि एन ए कितने मोल है। फिर आपको करना क्या है, इक्विवेलेंट में लिखना है। अब देखें कि यहां पर इक्विवेलेंट ऐसे लिखेंगे हम, N A upon N one, ये इक्विवेलेंट किसके हो गए बच्चों, ए के। तो आइसो इक्विवेलेंट लॉ ये कहता है कि जितने इक्विवेलेंट इसके होंगे उतने ही इक्विवेलेंट बी के रिएक्शन करेंगे, इतने ही इक्विवेलेंट। सपोज इसके एन ए हैं, इसके एन बी हैं, इनके एन सी से रिप्रेजेंट किए जाएं और इसको एन डी से, तो इसके मोल इसी तरह से एन सी अपॉन क्या हो जाएगा बच्चों, एन थ्री, तो ये हो जाएगा एन डी अपॉन क्या, एन फोर, ये सब बराबर होंगे। यही है according to iso equivalent law. या और सिंपल वे में लिख लें हम, तो ये हो गया W upon M into N one, ये किसके लिए हो गए, ए के लिए। ये हो जाएगा ठीक इसी तरह से W upon M into N two, तो ये किसका हो गया, बी का। तो ये है W upon M into N three, ये किसका हो गया, सी, तो W upon M into N four, और ये हो गया किसका, डी का। इस तरह से सबके इक्विवेलेंट आप बराबर कर लें। और सिंपल वे है कि अगर आपको ये स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट नहीं पता तो W upon E A equal to W upon E, समझ गए बच्चों, B equal to W upon E, C equal to W upon E, और ये क्या होगा, डी। अब मैं यहां बता दूं कौन क्या है। W मतलब होता है मास, ठीक है, ऑफ सब्सटेंस, जो कि आपको कैलकुलेट करना है या फिर गिवन होगा। M यहां पर है मॉलिकुलर मास या मोलर मास ऑफ सब्सटेंस, जो भी सब्सटेंस आपको दे रखा है उसका मोलर मास है। और E हो गया यहां पर क्या, इक्विवेलेंट मास। बाकी ये तो आपने देख ही लिए, N A, N B, N C, N D. यहां पर ध्यान रखें एन ए है, एन बी है, एन सी है या एन डी है, ये हैं गिवन, ठीक है, मोल्स of substance. अब किसी के एक के दे रखे हैं या सबके दे रखे हैं, इससे मतलब नहीं है। अभी आपको पहला रिलेशन में बता रहा हूँ कि आपको केवल एक कंपोनेंट के दे रखे हैं तो दूसरे के कैसे कैलकुलेट करें, तो यही स्टोइकियोमेट्री का यूज करना है। आपको मोल कैलकुलेट करने के लिए और भी रिलेशन है, आपको अमाउंट ग्राम में दे रखी है, अमाउंट वॉल्यूम में दे रखी है, तो ध्यान रखें कि मोल कैलकुलेट करने के लिए एक तो यही लगा दोगे आप डब्ल्यू अपॉन एम, या फिर आपको मोल कैलकुलेट करना है तो एक होता है आप इसके अलावा मोल कैलकुलेट करने के लिए अगर मान लो कहीं आपको गैस का वॉल्यूम दे रखा है तो मोल इक्वल टू, ठीक है, वॉल्यूम लीटर में लें अपॉन 22.4 से डिवाइड करोगे। या फिर एक होती है, हम यहाँ मोलारिटी का यूज कर दें कि सपोज ये मोलारिटी इंटू वॉल्यूम ये एम एल में है अपॉन 1000 करके मोल कैलकुलेट कर लें। कई क्वेश्चन ऐसे होंगे जहाँ आपको मोलारिटी दे रखी है, तो आपको किसी एक मेथड से किसी जो भी कंपोनेंट की अमाउंट, वॉल्यूम या फिर मोलारिटी दे रखी है उससे मोल काउंट कर लो, और फिर मोल जब आप काउंट हो जाए तो इक्विवेलेंट लॉ को फॉलो कर दो बस। अब देखो एक क्वेश्चन बताता हूं। सपोज आपको यहां दे दिया गया कि ये रिएक्शन है N two plus three H two gives two N H three. Okay, इसमें लिखा है कि N2 जो है वो 56 ग्राम यूज्ड होती है। क्या होती है? यूज्ड, ठीक है, विद एक्सेस ऑफ H2, ठीक है। तो used H2 and formed ammonia क्या होगी? अब आपको ये कैलकुलेशन करनी है कि इस रिएक्शन में नाइट्रोजन का 56 ग्राम यूज किया गया है, तो आपसे पूछा गया है कि जो हाइड्रोजन यूज्ड होगी रिएक्शन करने के लिए वो क्या होगी और जो अमोनिया फॉर्म्ड हो रही है वो कितने ग्राम होगी। तो देखो सबसे पहले आपको करना क्या है, इसको आप N2 के मोल कैलकुलेट कर लो, ठीक है, N2 के जो है मोल कैलकुलेट कर लो, तो ये कितने हो जाएँगे देखो बच्चों, मोल कितने हो जाएँगे 56 अपॉन 28, तो कितना हो गया 2, तो आपने यहां लिख दिया 2, बाकी हमें ये कैलकुलेट करना है। यहां तक बात समझ गए ना। तो ये तो आपने लिखा इसके मोल, अब आप इसको किसमें चेंज करो, इक्विवेलेंट में, तो आप यहां लिखोगे two upon one equal to, यहां आपको नहीं मालूम हाइड्रोजन के कितने मोल यूज्ड हो रहे हैं, लेकिन आपको इसको ऐसा तो लिख सकते हैं ना, ये इक्वल होगा N N H three upon क्या टू। अब इन तीनों में से सब बराबर हैं, अब हमें एक एक करके कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखो N H two upon three equal to है टू, इनको कंपेयर कर दो, तो N H two equal to कितना हो जाएगा बच्चों, two into three means six mole. अगर वो मास पूछ ले कि मास कितना हुआ, मास ऑफ एच टू, तो आप लिखेंगे six into two means twelve gram. तो ये है यूज्ड एच टू, ये क्या होगी बच्चों, यूज्ड एच टू। यहां तक क्लियर हो गया, बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है ना, यहां हो गया। दूसरा आता है, अब हम ऐसा यूज करेंगे N ठीक है H2 या हम N2 से ही ले लें कि हमारे पास N N2 और हम उसी के इक्विवेलेंट से इसको कंपेयर कर दें, तो या H2 से भी कंपेयर कर सकते हैं, किसी से भी कंपेयर कर दो। तो आप यहाँ लिखा आपने N N2 upon one equal to N ammonia by two, तो यहाँ आपके पास आ जाएगा N N H three equal to क्या लिख सकते हैं, N N two used into two. तो ये था आपके पास इसके मोल्स, देखो कितने हैं इसके मोल्स, तो आपने लिखा इसके मोल टू और ये हो गया टू, तो ये कितना हो गया फोर मोल। इस तरह से आपने अमोनिया के क्या कैलकुलेट कर लिए मोल। अब आप इसे चाहें तो मास में चेंज कर दें, तो मास इक्वल टू क्या हो जाएगा फोर इंटू सेवेंटी। क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब आपको कोई भी कैसा भी क्वेश्चन दे दे तो सॉल्व कर सकते हो ना आप। देखो एक क्वेश्चन तो ये है, ठीक इसी तरह से एक क्वेश्चन मैं आपको और बताता हूं। जैसे यहां लिखा है H2 plus C L two gives two S C L, समझ गए ना। ये लिखा है H2 plus C L two gives two S C L. अब आता है कि हमें ये क्वेश्चन दे दिया जाए कि इफ, ठीक है, H2 used 22 या हम ये कहें कि 11.2 लीटर, तो यूज्ड आपको ये इतनी यूज हो रही है, तो used Cl2 and formed HCl क्या हो, उसको मास में वॉल्यूम में। तो सबसे पहले करना क्या है आपको कि मोल्स ले लेना है, मोल्स ऑफ H2। तो आप लिखेंगे देखो वॉल्यूम अपॉन 22.4 लीटर, जब ये लीटर में दे रखा है तो आपने लिखा 11.2 अपॉन 22.4, तो ये आ गया वन बाई टू मोल, मीन्स कितना मोल हो गया 0.5। तो यहाँ आपने लिख दिया 0.5 मोल। यहाँ आपको नहीं पता, इसको कैलकुलेट करना है, इसको कैलकुलेट करना है। अब आपने लिखा इक्विवेलेंट, तो आपने लिखा 0.5 upon one equal to N C L two upon one equal to N S C L by two. ये समझ गए ना, वन टू इसको क्यों लिया, क्योंकि यही इनके क्या है बच्चों, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। अब आप इसको पहले कैलकुलेट कर लो, एन सी एल टू जो यूज्ड हो रही है सी एल टू इस रिएक्शन में, तो वो कितना हो जाएगी 0.5 मोल। अगर मैं कहूं कि इसका वॉल्यूम कितना होगा तो आप लिखेंगे 0.5 इंटू 22.4 लीटर में या 11.2 लीटर। और वैसे भी देख लो H2 और Cl2 के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट बराबर हैं तो मोल्स बराबर होंगे, इनके वॉल्यूम्स बराबर होंगे।
अब आता है दूसरा, आप कैलकुलेशन किससे करोगे कि Cl2 का आपने ये तो कर लिया, क्यों कर लिया? क्योंकि आपने इनको कंपैरिजन कर लिया। अब मैंने कहा है N S C L upon two equal to तो पॉइंट फाइव अपॉन वन, क्योंकि हम जानते हैं कि जो H2 के इक्विवेलेंट है वो है point one, sorry point five, तो हमारे पास एन एस सी एल हो जाएगा point five into two means one point zero mole, या हम ये कहें 22.4 लीटर। तो इस तरह से आपने देखा कि ये है अगर रिएक्टेंट की किसी एक की दे रखी थी। अब मान लो और भी कुछ क्वेश्चन है, जैसे लिखा है C six H six plus fifteen by two O two gives six C O two plus, ठीक है, यहां पर है आपके पास थ्री एच टू ओ। अब मैंने कहा यहां पर कि ये 44 ग्राम बनता है, ठीक है, फॉर्म्ड हो रहा है, तो यूज्ड अमोनिया क्या होगा या हम वॉल्यूम ऑफ O2 कितना होगा, ठीक है, कि इनको कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले आप इस मोल्स देखो, इसके मोल आपने लिखा सी सिक्स एच सिक्स, ऐसे लिख दो इसके मोल, इसके मोल लिख दिया आपने NO2, इसके मोल लिख दिए CO2। अब यहां पर आप पहले क्या करो, nCO2 calculate कर लो, 44 अपॉन क्या है, 44 मीन्स 1 मोल। अब आप इस इक्विवेलेंट में कन्वर्ट कर दो, तो आपने लिखा सी सिक्स एच फाइव के mole upon one, N O two के moles fifteen by two, stoichiometric coefficient से डिवाइड कर देंगे ना इस तरह से। यहां तक बात समझ गए ना आप। और इसमें आ जाओ आप, तो यहां लिखोगे आप क्या, N C O two by कितना है, देखो आप यहां पर सिक्स। सी ओ टू का आपको मोल पता है, वन मोल है, आप उसका स्टोइकियोमेट्री का यूज किया आपने, उसके मोल अपॉन सिक्स कर दिया। बस अब आपको एक एक करके कैलकुलेट करना है। N C six H six equal to one equal to N C O two by six, तो N C six H six के मोल्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, मोल इसके हैं ये तो वन बाई सिक्स, तो N C six H six हो गया हमारे पास वन बाई सिक्स। तो अगर आप इसे वेट में चेंज करना चाहें तो लिखेंगे one by six into seventy eight. इस तरह से आप बेंजीन की ग्राम में अमाउंट कैलकुलेट कर लो। यहां तक बात क्लियर है बिल्कुल, ओके। जस्ट ऐसा ही अब आप ऐसे लिखोगे N O two upon fifteen by two equal to one by six, या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं ना कि N O two into two upon fifteen equal to one by six, तो आप N O two equal to कितना हो जाएगा, देखो fifteen by six upon two, बस ये वॉल्यूम। अब आप इसे चाहे ग्राम में चेंज कर लें, W इक्वल टू तो fifteen by six into two into thirty two, या फिर आप इसे वॉल्यूम में चेंज करना चाहें कि इसमें कितना यूज हुआ होगा ऑक्सीजन का, तो वॉल्यूम में चेंज करोगे तो वॉल्यूम इक्वल टू जाएगा fifteen by six into two into twenty two point four litre. इस तरह से आप इसे वॉल्यूम में चेंज कर सकते हैं। तो अब मैं समझता हूं कि आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन कैसे करना है। एक मैं इक्विवेलेंट से भी बता देता हूं, एक मोलारिटी से बता देता हूं। मान लो आपको लिखा है two N O H plus okay H two S O four gives N A two S O four plus two H two. अब मान लो ये लिखा है फोर्टी ग्राम, ठीक है, तो ये कितना यूज होगा, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं W upon E N A O H equal to W upon E H two S O four equal to W upon E, ये कितना हो जाएगा एच टू, ठीक है, N A two S O four या डब्ल्यू अपॉन ई ये कितना हो जाएगा एच टू। अब यहां पर आपको बैलेंसिंग नहीं भी पता ना तो भी कैलकुलेट कर सकते हैं। एन ए ओ एच की अमाउंट दे रखी है फोर्टी, ये होता है forty equal to W H two S O four निकालना है, मोल ये होता है नाइन, तो डब्ल्यू इक्वल टू कितना यूज होगा बच्चों, अगर आप देखें, सॉरी यहां पर है, ठीक है, फोर्टी अपॉन ई मतलब forty upon H two S O four, तो ये हो जाएगा हमारा फोर्टी नाइन, बिल्कुल करेक्ट सही है। तो ये जो है H two S O four की अमाउंट आपने कैलकुलेट कर ली। अब आपसे आता है कि W अपॉन ई कितना है, वाटर कितना होगा, equal to W upon E किसका ले लें आप, एन ए ओ एच का। तो W upon E water का जो यहां पर इक्विवेलेंट मास होगा बच्चों वो होगा एटीन। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें एक H plus और एक OH ब्रेक होके बन, मतलब जुड़ के बनते हैं, या उसको ब्रेक करें तो इसी तरह से ब्रेक होगा, तो OH 19 और एक H का, तो यहां हो जाएगा वन, तो W हो जाएगा वन इंटू एटीन, मतलब ये हो जाएगा एटीन ग्राम। ध्यान रखें इक्विवेलेंट मास कन्वर्ट चेंज होते हैं एच टू ओ के अलग अलग में। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में लोगे तो इक्विवेलेंट मास जो है वाटर का नाइन लेना होता है, यहां पर लेंगे तो एटीन लेंगे, ठीक है। वो क्यों है ऐसा ये आप आगे पढ़ोगे। तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे हैं। ये है तब के क्वेश्चन जब आपको क्या दे रखा है, किसी एक रिएक्टेंट की अमाउंट दे रखी थी और आपने, या फिर किसी एक प्रोडक्ट की अमाउंट दे रखी थी और फिर आपको कैलकुलेट करना था। पहला रिलेशन बता दिया मैंने, एक रिलेशन और बता देता हूं।
ठीक है, यहीं तक आज के लिए बहुत है, बाकी रिलेशन मैं अगले वीडियो में डालूँगा। ओके, तो फिर आप उसमें क्लियर करोगे। और एक दो क्वेश्चन बता देता हूं मैं आपको। अब सपोज आपके पास ये लिखा है कि two K M N O four plus F E S O four gives, ठीक है, के टू, या हम इसको बैलेंस्ड करके या और सिंपल वे में इस तरह से ले लें। मैं आपको सिर्फ रिएक्शन लिख देता हूँ कि बैलेंस भी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, आपको ऐसे दे दूँ मैं K M N O four plus F E S O four change into K two S O four plus F E two S O four whole thrice plus H two O. ये आपको बैलेंस नहीं है, बस आपको इतना दे रखा है यहां पर कि point one molar into fifty M L. Okay, तो पूछा गया है कि इसकी अमाउंट कितनी होगी, कि ये कितना होगा, कितना ग्राम यूज होगा। ओके, तो अब आप इसको कैसे सॉल्व करोगे? तो देखो, इसके लिए आपको बैलेंस तो नहीं पता है, तो आप सबसे पहले क्या करो, एक रिलेशन लो, normality is equal to molarity into N factor. Okay, यहां पर के एम एन ओ फोर और आगे देखोगे तो ये चेंज होता है M N S O four acidic medium में, मतलब इस रिएक्शन में एम एन एस ओ फोर भी लिखा होगा इस तरह से। तो यहाँ सेवन प्लस है और यहाँ फाइव प्लस है, तो यहाँ से यहाँ सॉरी टू प्लस है, तो यहाँ से सेवन प्लस से टू प्लस में जा रहा है, तो कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, फाइव इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर जो एन फैक्टर के एम एन ओ फोर है ना बच्चों, वो कितना हो जाएगा, फाइव। तो सबसे पहले हम नॉर्मलिटी में चेंज कर लें मोलारिटी इसको, तो यहाँ हो जाएगा, आपको मोलारिटी दे रखी है पॉइंट वन और इसमें फाइव, तो ये हो गई पॉइंट फाइव। अब देखो मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि आपको ये रिलेशन लेना है N into V upon one thousand, किसका, K M N O four is equal to W upon E ferrous sulphate. ध्यान रखें ये फेरस अमोनियम सल्फेट के फॉर्म में दिया जाता है, ठीक है। तो फेरस अमोनियम सल्फेट जो दे रखा होगा उसका आपको इक्विवेलेंट मास भी दे रखा होगा, equivalent mass of F A S three ninety two, ये मैंने दे दिया आपको। तो अब यहां रखा है, तो point five into fifty M L upon one thousand equal to W upon three ninety two. बस अब आप इसको सॉल्व कर लो तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा। तो यहां से ये हट गया, ठीक है, तो three ninety two into point five into five upon one thousand one hundred. बस इसको सॉल्व कर लो, ये आंसर किस में आ जाएगा, ग्राम में।
तो इस तरह से आपको स्टाइक्योमेट्री के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। यहाँ तक क्लियर है बिल्कुल, समझ गए ना? तो इस तरह से नॉर्मलिटी से रिलेटेड हैं, मोलारिटी से रिलेटेड हैं, वॉल्यूम से रिलेटेड हैं, अमाउंट से रिलेटेड हैं, मोल से रिलेटेड हैं, जो भी गिवन अमाउंट दे रखी है। अब एक और क्वेश्चन देखो, यहाँ लिख दिया जाए आपको कि ये है H2 और ये है O2 gives two H two O. मान लो ये 10 ग्राम यूज हो जाए तो ये कितना होगा और ये कितना होगा, फटाफट करके बता सकते हो इसको। तो सबसे पहले मोल में चेंज कर लो आप, 10 अपॉन कितना कर दिया 2, तो ये कितना आ गया 5। ठीक है, इसके मोल हमें नहीं पता और इसके मोल हमें नहीं पता, बस हम इसके बाद क्या करेंगे, इक्विवेलेंट का फॉर्मूला लगा दो। तो आपने लिखा फाइव बाई टू, ठीक है, equals to N O two by one equals to N H two O by two. बस अब देखो आप एन एच टू ओ कितना हो जाएगा, तो N H two O equal to five into two upon two, तो ये कितना हो गया फाइव। तो आपके पास एन एच टू ओ है फाइव मोल, तो डब्ल्यू एच टू ओ कितना हो जाएगा बच्चों, फाइव इंटू एट्टी। इस तरह से आप एन, किसके मोल्स कैलकुलेट कर सकते हो, एच टू ओ के मोल से फिर वॉल्यूम में चेंज कर लो, मास में चेंज कर लो, जिसमें भी आपको क्वेश्चन पूछा है। ऐसे ही N O two equal to, यहां लिखोगे आप N H two by two, तो N O two equal to, ठीक है, तो यहां पर आपके पास इक्विवेलेंट है फाइव बाई टू, तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा फाइव बाई टू इंटू, अगर आप इसे चाहें तो वॉल्यूम में चेंज कर सकते हैं कि यहाँ मैं यहाँ पर वॉल्यूम लेना है तो 22.4 ले लो, मास में ग्राम में पूछा गया तो ग्राम में कैलकुलेट कर लो, जिसमें भी कैलकुलेट करना है उसमें करो, तब जाके आप जो है इस तरह के क्वेश्चंस बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। तो समझ गए होंगे कि स्टोइकियोमेट्री वाले क्वेश्चन आपको कैसे सॉल्व करना है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अच्छी तरह से समझो आप इन क्वेश्चंस को कि स्टोइकियोमेट्री में सबसे पहले आपको जो भी फॉर्मूला दे रखा है उसको बैलेंस्ड इक्वेशन में कन्वर्ट कर लो, कितने मोल्स किसके दे रखे हैं वो लिख दो, किसी एक के दे रखे हैं। अभी यहाँ पे जो मैंने रिलेशन बताए हैं कि जब केवल एक कंपोनेंट के, चाहे वो रिएक्टेंट हो प्रोडक्ट है, तब कैसे यूज करें, तो फिर इक्विवेलेंट लॉ लगा दो, चाहे वो मास, पहले आपको कुछ भी दे रखा है आप उसे मोल में चेंज कर लो, जैसे ही मोल में चेंज कर लिया तो इक्विवेलेंट ऐसे कैलकुलेट कर लो उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करके बस, और फिर आप इनको बराबर करके, और अब आपको एक का इक्विवेलेंट पता है तो पूरी रिएक्शन में किसी का पूछ ले, आप इस तरह से कैलकुलेट करते जाओगे, जैसे एन टू एच टू के मैंने कैलकुलेट करके बताया आपको, यहाँ तक क्लियर है। इस तरह से आपको हर एक क्वेश्चन को स्टोइकियोमेट्री में ऐसे ही सॉल्व करना है।
अगर किसी इक्वेशन को बैलेंस्ड नहीं करके दिया गया, आपको डायरेक्ट ही पूछ लिया है, तो ध्यान रखें कि आपको आइसो इक्विवेलेंट लॉ यूज करना है। जैसे मैंने कहा कि ये NaCl है और AgNO3 की रिएक्शन से AgCl बन रहा है और NaNO3 है। उसने कह दिया कि ये 14.35 ग्राम बनता है, तो बताओ कि ये कितना यूज होगा, ये कितना यूज होगा। तो जस्ट आपको बस ये ऐसे लेना है, इसके equivalent equal to W upon E, AgNO3 के equivalent equal to W upon E, किसके इक्विवेलेंट, AgCl के। बस अब आप AgCl से कंपेयर कर दो तो देखो W upon E इसका होता है NaCl का 58.5 इक्वल टू ये दे रखा है one fourteen point three five upon one forty three point five, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लो आप, 14.35 अपॉन 143.5 इंटू 58.5 सॉल्व कर दो, बहुत गोइंग इजी गोइंग हो जाएगा। तो ये आ जाएगा आपके पास 5.85 ग्राम, ये इतना यूज होगा NaCl, इतने ग्राम। तो अगर आपको इक्विवेलेंट मास आता है ना तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, और अगर नहीं आता है तो मॉलिक्यूलर मास का यूज कर लो, मोल की स्टोइकियोमेट्री लगा लो और सॉल्व कर दो। ओके, तो फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट में, जिसमें आपको दूसरी स्टोइकियोमेट्री बताऊंगा जिसमें यूज होते हैं लिमिटिंग रिएजेंट, उनको कैसे करें, समझ गए ना, सॉल्व लिमिटिंग रिएजेंट वाले क्वेश्चन, तो वो और इनसे ज्यादा इजी है। ठीक है, तो मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you, thank you बच्चों।